दोस्तों डिसकस करेंगे आज इस प्लान के बारे में अगर हम बात करें यहां पे 28 feet by 32 feet का प्लान है तो यहां पे अगर हम बात करेंगे सबसे इसको हम dimension को remove कर लेंगे दोस्तों यहां पर देख सकते हैं इस प्रप्लान के डिजाइन की हिसाब से अगर हम बात करें कॉलंस के बारे वें तो देख सकते हैं आप टोटल कॉलंस की बात करें तो यह आपको 14 मिल जागा यहने की चौदे कॉलंस मिलेगा और यहां पे कॉलंस का साइज हमने जो डाला है आश्यूली 10 इंच पई 10 इंच का डा की दिवार अगर आप चाहते हैं 10 की दिवार तो डाल सकते हैं बाहर की दिवार नइंट की प्रोवाइट किया है तो एक एक करों के जितने भी बाले हैं रहे हम वाटे के लिए अगर हम बात करें यहां पर पीदिध हाइट के वारे में तो दूस्तों यहां पर प्लींथ हाइट का हाइट जो रहेगा आप डाल सकते हैं कम से कम दो से हैं तो होना चाहिए आपके एरिये में वाटर लोकिंग है या फिर रोड सका रिफरेंस ले उसके बिसिन प्रोपर अग यहां पर देख सकते हैं प्लिंद का हाई अबने माक आउट कर दिया है उसके बाद आता है इंट्री यहां से स्टेप्स मिलेगा इंट्री करते हैं तो इस टीर आप देख सकते हैं यहां पर एक छोटा सा बैटने का भी वना सकते हैं यहां पर इंसाइट की वाले हैं यहां जो वाल अरिया में आते हैं लिविंग कम डैनिंग अरिया काफी स्पेस का है और सब फ्रन्ट कॉर्णर में हमने एक बेडरूम प्रोइड किया है इसका पार्टिशन वाल्स लेंगे आप देख सकते हैं और यहां पर अगर हम बात करें दोर साइज की तो यह तीन फीट वाई साथ यहां पर सारा तीन फीट वएप साथ फीट और रहेगा इसे हम water जूसी crane नेटल के ओपर वाल के उलकिके हाई यह तेन फीट का דूसरे III का वाल मिल जाएगा इसे हम दूसरे वाल से कनेट करेंगे तो इस प्रकार से यह वाला किछन मिल जाएगा and next की बात करेंगे यहां पर नेक्सडे व़ाद बैडर maром है यह वाल है और यहां पर भी आपको जितने भी हमने इस प्लान में bedroom आपको दिखा रहा है actually इसका door size जो रहेगा आपको इंट्री करने का यह आपको 3 feet 7 feet है और अगर आप दोस्तों चाहें तो सारा 3 feet 7 feet डाल सकते हैं जो standard size है minimum 3 feet 7 feet या फिर सारा 3 feet 7 feet डाल सकते maximum और एक bedroom यहाँ पे है दोस्तों इस bedroom के साथ एक address toilet मिलेगा आपको और इसका भी partition walls हम लेंगे देख सकते हैं और यहाँ पे भी इसको भी हम लेंगे तक एक toilet है बात होगे और यह वाला bedroom मिल जाएगा इसके साथ आपको toilet मिलेगा देख सकते हैं को ना में हमने इस चोटा साइच का measurement details की बात करेंगे तो बात में share करेंगे और इसका जो door मिलेगा आपको 2 feet change by 7 feet का दरवाजा मिल जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से यह वाला आपको मिल जाएगा तो यह आपको door जिसके रहेगा bedroom का 3 feet by 7 feet का door रहेगा and 7 feet के ओपर 3 feet का wall तो इस प्रकार से दूसरे यह bedroom का door इसके बाद यहाँ पर नाएंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस स्क्रीन पर यहां पर तीन bedroom की च Colonel डवाइब और इस के बात करें मेंदो कहां खार करेंगा गविंड़ को साईच क्या रखें तो फरंट की बात करेंगे तो यहां पे लाघ्र का डाल सकते है चबार यहां पे जिसका की नहेंद है इस उसके बाद यहां पर बैटरूम है तो इस बैटरूम को जिसे के शाडन फे डहीजिए के दो यहां पर बिनडों रहेगा एंड इसका भी रित कर लेते हैं उसके पार बाद सब्सक्राइब की बात करेंे बैक साइट तो एक एक कर के وिंडो रहे गा एक विंडो यहां पर आ जायेगा और हम इसका रूप olmuş पर कर लेंगे मसे उसक और यहां पर रहेगा यहां पिछ बेट्र में उन सिब एक विंडो यहां पर लेंगे जैक के रहें एट करले यहां पर toilet रहाए कि डबलू सी यहां पे देर लपर देख सकते हैं यह वाल डाई का आपिनिंग यहां पर आप देख सकते हैं इस सऺजिसके बात करेंगे तो जिसकी यहां पर hall एरिया है तो इसके लिए एक विन्डव का आपिनिग सकते हैं चार फिट बाट पर चार फिट का हम यहाँ पर विंडू लेंगे आप इसका उपिनिंग लेंगे तो देख सकते हैं आप डोर विंडोस को उपिनिंग हमने प्रोवाइट कर दिया जिसकी स्क्रीन पे देख सकते हैं 17 meter 9 inch आपको यहाँ पर मिल जाएगा 18 इंच इसका साइज देख सकते हैं अब 10 फिट 9 इंच आपको यहाँ पर मिल जाएगा 18 का इने प्य Impfर यहाँ पर की बात करेंगे बात कोई इसके बाती empower बे ahora और यहां पिए सपेस्ट का यहां पर देग सकते ही यह व्यला साइज की बात करे है 19 फीट 9 इंच 19 फिट 9 इंच नौइंच फिर 11 फिट 2 इंच का मिल गा उसके बाद यह व्यला बात की बात करें ट्वायल इक कॉमन संट्टीन दस इंच भाई यहां पर बात करें कि 15 फिट देख सकते हैं यह भी 15 फिट भाई आपको यहे बला साइज मिल जाएगा आपको यहां पर आट फिट दो इच तो दूस्तों और हम बात करें 28 फिट बाई 32 फिट का प्लान जो है उम्मीद करते हैं प्लान काफ ही अच्छा लगा आपको थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो